इजरायली फोर्सेस के लिए गाज़ा में घुसना जितना आसान है उतना ही मुश्किल है Gaza strip से बाहर लौटना, वो भी कामयाब होके बाहर लौटना, सकुशल वहाँ से बाहर लौटना। कारण है गाज़ा में बनी हुई अनगिनत सुरंगें। गाज़ा में घुसते ही इसराइल के जो फोर्सेज उनको झट झटका लगना शुरू हो गया और ऐसा माना जा रहा है कि उनके कुछ टैंक्स को हमास ने तबाह कर दिया है और साथ ही रिपोर्ट्स ये भी आ रही है कि एक इजरायली सैनिक भी इसमें मारा जा चुका है। जैसे कि इस आर्टिकल में देख सकते हैं, हमास आर्म विंग से it destroy Israeli tanks two bulldozers in Gaza. जैसे ही ये गाज़ा में एंटर करने की कोशिश की, बीते रात की ही बात है, इनके एक टैंक और दो बुलडोज़र पूरी तरीके से हमास ने तबाह कर दिए हैं और इनके सैनिकों को भी काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा है। ये जो पूरा पूरा इंसिडेंस है ये east of the city of Khan Younis of southern Gaza Strip हुआ है। जो Gaza strip के दक्षिणी हिस्सा है वहाँ पे एक सिटी है खान यूनिस, इसके ईस्ट की तरफ हुआ है। इस मैप में देख सकते हैं ये है Gaza strip, ये इसका सदर्न हिस्सा है और यहाँ जो शहर ये है खान यूनिस। खान यूनिस इसके ईस्ट की तरफ कुछ इस एरिया में ये पूरा घटना हुआ जहाँ पे इजरायली आर्म फोर्सेस को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ रहा है। इस युद्ध में अब तक ऐसा माना जाता है कि चार हज़ार छः सौ इक्यावन से ज़्यादा फ़िलिस्तीनी नागरिक मारे जा चुके हैं, जिसमें अठारह सौ तिहत्तर के आसपास में बच्चे हैं और एक हज़ार से ज़्यादा इसमें महिलाएं मारी जा चुकी है। The guardian का ये आर्टिकल है, Israel hits Gaza with one of the deadliest night of the bombing so far in the war against Hamas. ऐसा माना गया है कि जब से हमास के साथ ये युद्ध अभी शुरू हुआ है उसमें बीता रात हमास के लिए सबसे कठिन था, फ़िलिस्तीन के लिए सबसे कठिन था, क्योंकि इस रात बहुत हैवी बॉम्बिंग करी है इसराइल ने पूरी तरीके से। और 24 घंटे में बीते 24 आवर्स में 400 से ज़्यादा पैलेस्टीनियंस मारे जा चुके हैं, 400 से ज़्यादा फ़िलिस्तीनी नागरिक मारे जा चुके हैं। एक्चुअल में ये ग्राउंड ऑपरेशंस एक छोटा सा रेड कंडक्ट किया था इसराइल ने कि उनके जो सिविलियंस को हमास ने बंदी बना रखा है उनको वहाँ से निकाला जा सके, लेकिन उनको इसमें नाकामयाबी हाथ लगती है और इस पूरे ऑपरेशन में इसराइल का एक सैनिक भी इसमें शहीद हो जाता है। I hope आपको सब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। Thank you for watching, thank you very much.